हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं इंटीग्रेशन एक्सरसाइज 7.6 का क्वेश्चन नंबर 13 देखते हैं क्या है। Integrate the function tan inverse x. हमारे पास फंक्शन दे रखा है टेन इनवर्स एक्स, इसको आपने क्या करना है, इंटीग्रेट करना है। तो किस तरीके से करेंगे देखो ध्यान से। अब यहां पे हमें दे दिया टेन इनवर्स एक्स और dx, इसका इंटीग्रेशन निकालना है। इंटीग्रेशन बाय पार्ट करेंगे, बट यहां पे हमारे पास तो एक ही फंक्शन दे रखा है, तो हमें करना क्या है, चुपके से साथ में एक फंक्शन मान लेना है, वो क्या है वन, जिसका कोई भी इफेक्ट नहीं होगा, कोई दिक्कत क्रिएट नहीं करेगा, क्योंकि वन से इसकी मल्टीप्लाई करेंगे फंक्शन यही रहने वाला है। अब टेन इनवर्स एक्स हमारा क्या आएगा, फर्स्ट फंक्शन, मतलब ये u माना जाएगा और ये v माना जाएगा। पहले फॉर्मूला जरूर लिखेंगे u v d x। क्या होगा, u as it is integration of v, फिर माइनस में u का डेरिवेटिव, और यहां पे फिर क्या आता है हमारा integration of v d x, और फिर उसका पूरे का इंटीग्रेशन। फॉर्मूला हर एक क्वेश्चन में लिखेंगे, मैं भी लिख रहा हूं, आपको भी प्रैक्टिस करनी है, नहीं तो बड़ा बेकार ये फॉर्मूला होता है, बच्चे गड़बड़ करते हैं इस फॉर्मूले में, और क्वेश्चन में तो हंड्रेड परसेंट करते हैं। अब ध्यान से देखो यहां पे क्या आ गया, u as it is मतलब tan inverse x as it is, integration of v मतलब वन डी एक्स, माइनस का साइन इंटीग्रेशन, u dash मतलब d by d x of tan inverse x, और फिर इंटीग्रेशन का सिंबल v d x मतलब वन इंटू डी एक्स, और जो भी इसका रिजल्ट बन के आएगा उसका फिर इंटीग्रेशन करना है। आ गया हो भाई, क्या आ गया मेरे पास, टेन इनवर्स एक्स, वन का इंटीग्रेशन करेंगे इंटू एक्स आ गया, माइनस में इंटीग्रेशन का symbol d by d x of tan inverse x, tan inverse x का डेरिवेटिव क्या होता है one by one plus x square, into में वन का इंटीग्रेशन एक्स और डी एक्स। ये आ गया या नहीं आ गया आपके पास? अब इसको सिंप्लीफाई कर लो थोड़ा सा। ये क्या आ गया, x tan inverse x minus में integration x by one plus x square d x. कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब ध्यान से देखो बच्चों, यहां पे वन प्लस एक्स स्क्वायर है, इसका डेरिवेटिव ऊपर प्रेजेंट है या नहीं है? यहां पे देखो वन प्लस एक्स स्क्वायर है, वन प्लस एक्स स्क्वायर का अगर मैं डेरिवेटिव करता हूं तो क्या आ जाएगा, वन का जीरो, एक्स स्क्वायर का क्या आ जाएगा two x d x is equal to d t. मान लो टी पुट के कर करके करते हैं तो two x d x is equal to d t आ गया। यहां पे मुझे टू चाहिए, चाहिए ना टू, तो यहां पे क्या करूंगा मैं टू से मल्टीप्लाई और टू से डिवाइड कर लूंगा, कोई इफेक्ट नहीं होना चाहिए। बस अब देख लो इसका डिफरेंशिएशन ऊपर प्रेजेंट है तो आराम से इंटीग्रेशन हो गया, एक्स टेन इनवर्स एक्स और यहां पे माइनस का वन बाई टू, इसको क्या लिखा जाएगा log of mod one plus x square और प्लस में सी। ये चीज ध्यान रख लो, अगर नीचे कोई फंक्शन दे रखा है और उसका डिफरेंशिएशन ऊपर प्रेजेंट है तो उसको हम डायरेक्टली लिख देंगे इंटीग्रेशन में लॉग ऑफ डिनोमिनेटर का मोड और प्लस में सी कांस्टेंट।
क्लियर? अगर डिफरेंशिएशन ऊपर एग्जैक्टली प्रेजेंट नहीं है तो बना लो भाई, किसी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई डिवाइड करके, ये काम करना है आपको। क्वेश्चन क्लियर हो गया, ये आंसर आ चुका आपका। कोई भी प्रॉब्लम हो स्क्रीनशॉट शेयर करेंगे व्हाट्सएप पे, मैं रिप्लाई जरूर करूंगा टाइम मिलते ही। और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स रीजनिंग के लिए, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के लिए और जो जीके वगैरह है, थोड़ी कंपटीशन की तैयारी के लिए मैं शॉर्ट्स वीडियो बना रहा हूं, तो उन वीडियोज को जरूर देखें और आप कंसेप्ट समझ के उनके आंसर जरूर कमेंट करें। Thank you students for watching Nexa Classes video.